नमस्कार दोस्तों, Vitamin C से भरपूर aawle ka juice आज हम घर पे बनाने वाले हैं। बच्चों को पसंद नहीं आता है जनरली ये, लेकिन हम इसको जो है खट्टा और मीठा इस तरीके से बनाएंगे कि ये बच्चों को भी पसंद ज़रूर आएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं aawle ka juice की। तो यहाँ पर लिया है मैंने कुछ पुदीने की पत्तियाँ जिसको धो के साफ़ कर दिया है। साथ में हम लेंगे जीरे का पाउडर। यहाँ पर लिया है मैंने काला नमक ताकि इसका स्वाद जो है और खिल जाए। गुड़ की कुछ डलियाँ ली है ताकि आंवले के जूस के अंदर जो थोड़ा सा कड़वापन होता है वो निकल जाए। और यहाँ पर जो है मैंने इसके अंदर डालने के लिए अदरक का टुकड़ा और कुछ काली मिर्च ली है। हम इतनी सारी काली मिर्च नहीं डालने वाले हैं, ये सामग्री मैंने आपको दिखाने के लिए ली है। तो यहाँ पर जो है मैंने हनी भी लिया है, तो आप चाहें तो पूरे हनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, पूरे गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर दोनों को मिला के भी ये रेसिपी बना सकते हैं। चार आंवले लिए हैं यहाँ पर एक बाउल के अंदर, जिसे मैंने धोकर साफ़ कर दिया है। और ये बड़ी साइज़ के आंवले हैं, जिससे एक आंवले से लगभग एक ग्लास जितना जूस बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं तीन से चार ग्लास जितना जूस बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आंवले के ऊपर बिल्कुल भी दाग नहीं है, तो कोशिश कीजिएगा कि बिना दाग वाले आंवलों का इस्तेमाल करें। इनको धोकर साफ़ कर दिया है और अब जो है चाकू की मदद से इसके छोटे-छोटे टुकड़े हम मिक्सी के जार के अंदर डालते जाएंगे। हमें इसका जो है फाइन सा पेस्ट बनाने की कोशिश करनी है। तो यहाँ पर गुठली के ऊपर भी जितना सारा आंवले का पल्प लगा होता है वो हमें निकाल देना है और इस तरीके से जो गुठली बच जाती है उसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। तो चारों गुठलियों को हमने डिस्कार्ड कर दिया है और सारे आंवले जो हैं हमने काट दिए हैं और वो हम डाल देंगे मिक्सी के जार के अंदर। अब जो है हम इसके अंदर डाल देंगे पुदीने की पत्तियाँ, जीरे का पाउडर डाल देंगे हम इसके अंदर थोड़ा सा, साथ में डाल देंगे थोड़ा सा काला नमक। इसके अंदर जो है मैंने डाली है गुड़ की कुछ डलियाँ और यहाँ पर अदरक का टुकड़ा मैं इसके अंदर डाल दूंगी। अब जो है हम तीन चार काली मिर्च डाल देंगे। तो यहाँ पर जो है काली मिर्च आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, बच्चों को पसंद नहीं है। यहाँ पर आधी ग्लास जितना पानी डाल के जो है मैं इसका एक पेस्ट बनाऊंगी। तो ये पेस्ट जो है बिल्कुल फाइन सा तो नहीं होगा मिक्सी के जार के अंदर। तो यहाँ पर हम कोशिश करेंगे कि यहाँ पर इसका दरदरा सा जो पेस्ट जैसा बन के तैयार होता है वैसा बनाना है। यहाँ पर जो है एक बाउल के ऊपर मैंने रख दिया है एक सूती कपड़ा। तो आप चाहें तो पानी छानने के लिए जो गन्ना इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं, या फिर जो मसलिन क्लॉथ होता है जिसे हम हंकड़ वगैरह बनाते हैं वो ले सकते हैं। अब जो है हमने आंवले का सारा पल्प डाल दिया है पीसने के बाद में, और थोड़ा सा पानी मिक्सी के जार के अंदर डाल के हम इसके अंदर डाल देंगे ताकि मिक्सी के अंदर जो है कुछ भी चिपका हुआ नहीं रहे। सारा जूस जो है हमें निकाल देना है दबा दबा के कपड़े को। और इसके बाद जो है आप देख सकते हैं बिल्कुल फाइबर जैसा होता है ना, वही बचा है। उसको आप चाहें तो डिस्कार्ड भी कर सकते हैं या फिर बालों में लगाने के लिए मेहंदी के साथ में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो है हम इसके अंदर थोड़ा सा आवश्यकता के अनुसार पानी डाल देंगे और यहाँ पर मैंने हनी भी डाला है। साथ में इसके अंदर जो है नींबू का रस डाल दूंगी। तो अगर आप चाहें तो हनी का इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और सारा जो है थोड़ा इसके अंदर गुड़ या फिर चीनी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हमारे आंवले का जूस बन के तैयार हो गया है। इसका कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल बाजार में मिलता है वैसा ही आंवले का जूस घर पे बन के तैयार हुआ है। बच्चों को ये रेसिपी देने के लिए जो है थोड़ा सा मीठेपन का इस्तेमाल करने से बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। तो बनाइए इस तरीके से आंवले के जूस की रेसिपी। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं हम अगले वीडियो पर, तब तक अपना ख्याल रखिए।